लोग सभाच नौव अब अपने आखरी पड़ाव पर हैं सातवे चरण का मद्दान एक जून को होना है इसके लिए सभी सियासी दलों ने अपनी पूरी ताकत जोगती है लेगिन इस बीच शोशल मीडिया पर प्रधान मंत्री नरेंद मोधी का एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें प्यम मोधी मंच पर ओपी राजभर के वेटे और घोशी से उमीदवार अरवेंज राजभर को पंच मारते हुए देखे जा रहे है उनका ये वीडियो शोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है दलसल ये वीडियो घोशी का है जब प्यम मोधी यहां जनसभा करने पहुँचे थे जनसभा खत्म होने के बाद प्यम मोधी अरविन राजभर के साथ हलके मून में दिखाए दिये और राजभर को रोकते हुए अरविन राजभर के बारे में कुछ कहती है इस बीच पियम मोदी अर्विन राजबर की बहाँ पर एक पंच भी मारते हैं जब पियम मोदी अर्विन राजबर को मंच पर पंच मारते हैं तो उनके पंच मारते ही आसपास मौजूद लोगों के साथ ही अर्विन राजबर भी हस पड़ते हैं उनके आसपास सहयोगी दलो के नेताओं के साथ ही बलिया लोकसभासीच से प्रत्याशी नीरा सेखर भी मौजूद है। इस दोरान नीरा सेखर भी पियम मोदी को अर्विन राजभर के बारे में कुछ बताते हुए दिखाई दे रहे हैं। मैं इसको लेकर अर्विन राजभर ने बताया कि मोदी जी के साथ 2016 से उनका संबंध है। वो जब भी मिलते हैं इसी तर लाइट मूड में मिलते हैं। कभी गल्या लगा लेते हैं तो कभी वहां में हाट डाल देते हैं। कई बार पंच भी देते हैं। अर्विन राजभर ने बताया कि पियम मोदी ने पंच मार कर देखा कि उनकी बाह में कितनी ताकत है। बैराज शोशल मीडिया पर पियम मोदी का अर्विन राजभर को मंच पर पंच करने का ये वीडियो तेजी से वारल हो रहा है। वैसे आपका इस वीडियो के लेकर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बते हैं